Hello and welcome to the Polity Weekly Current Affairs presented by Competition Community on its YouTube platform. मैं हूं निखत परवीन खान और आज के इस वीडियो में हम 18 से 23 मार्च, अगर इन स्पेसिफिक देखें तो 16-17 मार्च से आज तक की खबरों को कवर करेंगे जो स्पेसिफिकली पॉलिटी से रिलेटेड है। देखिए, पहले ही मैं बता चुकी हूँ कि पॉलिटी से रिलेटेड बहुत सारी न्यूज़ आप सुनते हैं, लेकिन आपके सब्जेक्ट ओरिएंटेड, आपके एग्जाम ओरिएंटेड चीज़ें इसमें कम ही होती हैं, क्योंकि स्टेटमेंट्स, स्कैम्स, बयानबाजियाँ, ठीक, मसौदे, ये सारी चीज़ें इसमें पढ़-, पढ़ते नहीं हैं हम। तो आपको छाट करके वही चीज़ें पढ़नी है जो आपके एग्जाम में आने लायक है, चाहे वो करंट में पूछे या उससे रिलेटेड कोई थ्योरेटिकल पार्ट। तो ऐसे पॉलिटी से रिलेटेड करंट के जो न्यूज़ होती है वो थोड़ी रिलेटिवली दूसरे सब्जेक्ट से कम ही होती है, ठीक है। तो इसमें कंटेंट आपको कम मिलेगा, बट अगेन जो इसमें कंटेंट मिलेंगे आपको वो कहीं ना कहीं आपकी बेसिक कोई ना कोई, अ, पॉलिटी की थ्योरी से रिलेटेड होंगे। फाइन। और जितने भी अपॉइंटमेंट्स होते हैं, चाहे वो, अ, CM, PM, president, prime ministers के हों, वो पॉलिटी के ही current affairs में कवर किया जाएगा। भले ही आप मिसलिनियस current affairs में उसको कवर करते हैं कि अपॉइंटमेंट्स हैं, भले ही हम जितनी नियुक्तियां होती है उसको जो विविध वाला current affairs उसमें कवर करते हैं, बट क्योंकि ये सारे पद, चाहे प्रधानमंत्री कहीं के नियुक्त हो रहे हों, राष्ट्रपति नियुक्त हो रहे हों या फिर सीएम नियुक्त हो रहे हों, सारे पॉलिटिकल अपॉइंटमेंट्स हैं, तो उसको भी मैं अपने इस current affairs में ही कवर करूंगी। So before moving on to the important highlights, important news of this week, आपके लिए एक इन्फॉर्मेशन ये है कि competitioncommunity की current affairs की मैगजीन अवेलेबल हो चुकी है। सारे इंपॉर्टेंट current affairs जो आपको एग्जाम के लिए ज़रूरी है पढ़ने, उन सबको कवर करते हुए हमारी मंथली मैगजीन सभी छत्तीसगढ़ के प्रमुख शहरों के सभी प्रमुख बुक स्टोर्स पर अवेलेबल है, ठीक है। तो आप जाकर के सभी बुक स्टोर्स पर इसको फेच कर सकते हैं। साथ ही साथ competitioncommunity की वेबसाइट पर भी आप इससे रिलेटेड इंफॉर्मेशन हासिल कर सकते हैं। फाइन। और ये भी मैं बताना चाहती हूँ कि हर current affairs की वीडियो में जो आप पीडीएफ की बात करते हैं तो आपको पीडीएफ और कहीं नहीं, इसी मैगजीन में मिलेगा। वीकली हमारे जितने current affairs की न्यूज़ कवर हो रही है, उसी जिससे उससे रिलेटेड जितनी भी डिटेल्स हैं उसका पीडीएफ आपको इसी current affairs की मैगजीन में अवेलेबल करवाया जाएगा। So go get your magazine from your nearest store. Fine. तो चलिए अब मूव ऑन करते हैं हम current affairs की इंपॉर्टेंट न्यूज पर। Let us have a glance at the important news of the week related to polity. सबसे पहले बात तो हम पढ़े ही थे लास्ट वाले वीडियो में, लास्ट वीक के वीडियो में कि सारे विधानसभा चुनाव के नतीजे आ चुके हैं और उस वक्त एक थोड़ा बहुत हमने चर्चा भी की थी कि कौन-कौन नए मुख्यमंत्री बनने वाले हैं, लेकिन अब वो चीज़ें फैक्चुअल वे में आ गई हैं, अब वो चीज़ें प्रमाणित हो गई हैं। तो विधानसभा चुनाव के नतीजों में दो नाम तो सबके सामने आ ही गए थे कि योगी आदित्यनाथ जी जो हैं वो उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री बनेंगे और भगवंत मान जो हैं वो पंजाब के मुख्यमंत्री बनेंगे। उसके बाद इस पास्ट वीक में बाकी जो बचे तीन राज्य थे, गोवा, उत्तराखंड और मणिपुर, उसके भी मुख्यमंत्रियों का ऐलान हो चुका है। तो पहले दो न्यूज उसी से रिलेटेड है कि आम आदमी पार्टी के नेता भगवंत मान ने पंजाब के मुख्यमंत्री के रूप में शपथ ले ली। दूसरा, मणिपुर, उत्तराखंड, गोवा के नए मुख्यमंत्री भी घोषणा उनकी हो गई है और एक ने शपथ भी ली। फाइन। उसके अलावा सरदार बर्दीमुखामेदोव तुर्कमेनिस्तान के नए राष्ट्रपति चुने गए। मैंने आपको बताया था अगर इंटरनेशनली कोई पीएम प्रेसिडेंट नए चुने जाते हैं तो वो देश इंपॉर्टेंट हो जाता है, उसके बारे में कुछ मिसलिनियस फैक्ट आपके एग्जाम में पूछ सकता है और डायरेक्टली कि कौन कहाँ का राष्ट्रपति पीएम पूछ बना है ये भी क्वेश्चन पूछ सकता है। इसलिए नियुक्तियों को हम पॉलिटी के current affairs में ही कवर करेंगे। तो तुर्कमेनिस्तान को उनके नए प्रेसिडेंट मिले हैं जिनका नाम ये है, ठीक। उसके अलावा फोर्थ न्यूज जो हम कवर करेंगे वो है सरकार ने लोकसभा में अनुदान की अनुपूरक मांगों का तीसरा बैच पेश किया। देखिए, अनुपूरक मांगे जो हैं वो पॉलिटी का एक बेसिक कॉन्सेप्ट है जो आप संसद के चैप्टर में पढ़ते हैं। उसी से रिलेटेड हाल ही में एक नई अनुपूरक मांग का जो बैच है, कुछ एक्स्ट्रा ग्रांट्स का जो बैच है वो पेश किया गया है। इस वजह से अनुपूरक मांगों का जो टॉपिक है वो चर्चा में है। तो इस न्यूज के जरिए हम समझेंगे कि अनुपूरक मांग क्या होती है, ठीक। नेक्स्ट, राष्ट्रीय अनुसूचित जनजाति आयोग, national commission for scheduled tribes NCST भी किसी वजह से चर्चा में है। और ये वर्ड जो कि आप संवैधानिक आयोगों में पढ़ते हैं ये किसी न्यूज की वजह से चर्चा में है और वो क्यों चर्चा में है और इसका मतलब क्या होता है वो हम न्यूज में आगे देखेंगे। फिर आगे सिक्स न्यूज होगी, प्रधानमंत्री ने शहीद दिवस पर शहीदों को श्रद्धांजलि दी। आप जानते ही हैं कि 23 मार्च को शहीद दिवस मनाया जाता है, तो वो क्यों कि मैंने आपको बताया कि हिस्ट्री का भी कुछ इंपॉर्टेंट इवेंट अगर घटा होगा तो उसको मैं कवर करूंगी, तो इसलिए इसमें मार्टिर्स डे या शहीद दिवस मनाया गया पा, पास्ट वीक में, इसलिए इसको भी हम कवर करेंगे। फाइन। और लास्ट है भारत जापान शिखर सम्मेलन 2022, इंडिया जापान समिट 2022 ऑर्गेनाइज की गई। ये दो देशों की पॉलिटिकल या डिप्लोमेटिक समिट थी जो दिल्ली में ऑर्गेनाइज की गई, इसलिए ये पॉलिटी के अंदर ही हम कवर करेंगे कि इसके अंदर क्या-क्या इंपॉर्टेंट बातें सामने आई हैं, ठीक। तो we are going to cover these seven news of past seven past one week, ठीक है। तो चलिए एक एक करके न्यूज में हम मूव ऑन करते हैं। सबसे पहली बात, तो चलिए सबसे पहली न्यूज तो भाई विधानसभा चुनाव से ही रिलेटेड है। हमने विधानसभा चुनाव में ये देखा ही था कि पंजाब में एक हिस्ट्री क्रिएट हुई और वहां पे एक नई पार्टी आम आदमी पार्टी को सत्ता हासिल हुई और भगवंत मान जो है रेफरेंडम के जरिए वहां के नए घोषित मुख्यमंत्री थे ही, अगर आम आदमी पार्टी जीतती है तो, और उन्होंने पास्ट वीक शपथ भी ले ली। तो उनके शपथ ग्रहण से रिलेटेड कुछ बातें हम जानते हैं। शपथ लेते ही भगवंत मान पंजाब के सत्रहवें मुख्यमंत्री के रूप में नियुक्त हो गए। वहां के राज्यपाल बनवारी लाल पुरोहित ने भगवंत मान को पद और गोपनीयता की शपथ दिलाई। ये शपथ ग्रहण 16 मार्च को भगत सिंह के पैतृक गांव खटकड़ कलां में शपथ ये शपथ ग्रहण संपन्न हुआ और भगवंत मान ने बड़ी जीत हासिल की। उन्होंने कांग्रेस के दलवीर सिंह गोल्डी को कड़ी शिकस्त दी। यहाँ पे आपको याद रखना है कि इनका विधानसभा क्षेत्र जो था वो था धुरी। यहाँ पर ये मेंशन करना मैं यहाँ पर भूल गई हूँ, यहाँ पे ध्यान रखिएगा कि उनका विधानसभा क्षेत्र जहाँ पर उन्होंने दलवीर सिंह गोल्डी को कांग्रेस से हराया था वो था धुरी विधानसभा क्षेत्र। पंजाब के धुरी विधानसभा क्षेत्र से ये वर्तमान में अब विधायक हैं और अब ये मुख्यमंत्री के रूप में पदस्थ हो चुके हैं। धुरी में उन्होंने कांग्रेस विधायक को या कांग्रेस प्रत्याशी को हराया था। ठीक, आई होप ये क्लियर है बात। ठीक है, और मैंने लास्ट वीडियो में ही बता दी थी कि जो भी राज्य हाईलाइटेड है वहाँ के विधानसभा चुनावों के बारे में, वहाँ की विधानसभा की सीटें, वहाँ की लोकसभा की सीटें आप याद रखेंगे। ठीक है, और वहाँ पे कौन मुख्यमंत्री नियुक्त हुआ, कौन से नंबर का मुख्यमंत्री नियुक्त हुआ, आप ये याद रखेंगे। पार्टी और किनको हराया गया ऐसा पूछा नहीं जाता, ये सिर्फ आपकी सामान्य जानकारी के लिए है। ठीक है, तो इसमें कोई भी ऐसा बेसिक चीज नहीं है जिसके, जिसके, इस, जिससे रिलेटेड आपको कोई थ्योरी पढ़नी है, ये सिर्फ आपकी पॉलिटी से रिलेटेड एक न्यूज है। ठीक है, कि ये वहाँ के सत्रहवें मुख्यमंत्री, किन्होंने उनको शपथ दिलाई है, कब उन्होंने शपथ ली, और इनका विधानसभा क्षेत्र जो है वो जरूर याद रखेंगे, धुरी विधानसभा क्षेत्र। ठीक है, इस पार्टी के उस राज्य में पहले मुख्यमंत्री यही होंगे। ठीक, अच्छा, कुछ लोगों ने ये भी पूछा कि दो राज्य में आम आदमी पार्टी की सरकार बन गई, दिल्ली में और पंजाब में, तो क्या इसके वजह से आम आदमी पार्टी को राष्ट्रीय पार्टी का दर्जा मिल सकता है? नेशनल पार्टी क्या, जैसे कि बहुजन समाज पार्टी है, जैसे बीजेपी है, जैसे कांग्रेस है, जैसे आठ नेशनल पार्टीज हैं, तो क्या इस पार्टी को जिसकी सरकार दो जगह पर है, क्या राष्ट्रीय दल का दर्जा मिलेगा? तो भाई आपको मैंने राष्ट्रीय दल, राष्ट्रीय दल का दर्जा हासिल करने के क्राइटेरिया पहले भी बता चुकी हूँ कि राष्ट्रीय दल का दर्जा हासिल करने के लिए सिर्फ दो राज्यों में आपका प्रभुत्व होने से काफी नहीं होगा, उसमें percentage of seat and percentage of votes जो हैं वो तीन और चार राज्यों में हासिल करने होते हैं। ध्यान रखिएगा इस बात को। अगर वो पार्टी मान लीजिए वो लोकसभा चुनाव में हिस्सा लेती है तो कम से कम तीन राज्यों से अगर वो दो परसेंट सीटें हासिल करती है लोकसभा के चुनाव में, तब जाकर के उसको नेशनल पार्टी का दर्जा मिल सकता है। क्या कह रही हूं मैं कि अगर किसी पार्टी को राष्ट्रीय पार्टी का दर्जा हासिल करना है तो उसे कम से कम तीन राज्यों से दो परसेंट सीटें हासिल करनी होंगी, तो लोकसभा में भी उसको तीन राज्यों में परफॉर्म करना पड़ेगा और सीटें हासिल करनी पड़ेगी। और अगर मान लीजिए विधानसभा चुनाव के विधानसभा चुनाव के एवज में अगर हम कह रहे हैं तो उसमें तो फिर चार राज्यों, फोर स्टेट्स का वहां पे क्राइटेरिया है कि चार राज्यों के विधानसभा चुनाव यानी लेजिस्लेटिव असेंबली के इलेक्शंस में उसे सिक्स परसेंट वोट्स हासिल करने पड़ेंगे।
ठीक, अगर वो लोकसभा चुनाव के जरिए नेशनल पार्टी का दर्जा हासिल करना चाहती है तो तीन राज्यों में उसका प्रभुत्व होना चाहिए, कम से कम दो परसेंट सीटें जीतनी चाहिए। और अगर विधानसभा राज, विधानसभा के चुनाव के जरिए वो नेशनल पार्टी का दर्जा हासिल करना चाहती है कोई पार्टी, तो उसे कम से कम चार राज्यों से, चार राज्यों में सिक्स परसेंट वोट्स हासिल करने होंगे और साथ ही साथ उसे स्टेट पार्टी का वो दर्जा कम से कम चार राज्यों में मिलना चाहिए। ठीक है, तो ऐसे तीन या चार राज्यों में अगर वो लोकसभा और विधानसभा के जरिए अपना प्रभुत्व साबित करती है तब नेशनल पार्टी कहलाएगी। ठीक है, तो अभी भी कुछ क्राइटेरिया है जो ये पार्टी पूरी नहीं करती है। लेट्स सी इन फ्यूचर कि क्या होता है। तो इससे, इस पर्टिकुलर न्यूज से आप सबसे पहले जाकर के नेशनल पार्टी बनने के लिए क्या-क्या क्राइटेरिया होते हैं उसे जा-, जाकर जरूर रिवाइज कर लें। ठीक है, जैसे मैंने कई बार एफटीआर के जरिए भी, अपने यूट्यूब के लेक्चर्स के जरिए भी नेशनल और स्टेट पार्टी का दर्जा हासिल करने के लिए क्या-क्या क्राइटेरिया होते हैं ये बताया ही था, आपको उसे ही रिवाइज करना है, क्योंकि ये क्वेश्चंस कई लोगों के दिमाग में है कि क्या इसे नेशनल पार्टी का दर्जा हासिल होगा। ठीक है, तो अभी नहीं होगा क्योंकि तीन और चार राज्यों का क्राइटेरिया लोकसभा चुनाव और विधानसभा चुनाव। ठीक है, फाइन। तो चलिए अब मूव ऑन करते हैं हम सेकेंड न्यूज पर। बाकी की जो सीएम्स की घोषणा हुई है दूसरे राज्यों की वो भी हम देख लेते हैं। तो भाई ऐसा है कि मणिपुर में जो इनकम्बेंट वहां के चीफ मिनिस्टर थे एन बीरेन सिंह, उन्हीं को वहां का नया मुख्यमंत्री सर्वसम्मति से, यानी पार्टी आलाकमान की सर्वसम्मति से घोषित किया गया। उसके अलावा गोवा में प्रमोद सावंत जो कि वहां के इनकम्बेंट चीफ मिनिस्टर थे, अगेन उन्हीं को मुख्यमंत्री सर्वसम्मति से घोषित किया गया। तो आप जानते हैं कि चाहे मणिपुर हो, चाहे उत्तराखंड हो, चाहे गोवा हो, चाहे यूपी हो, चारों जगह बीजेपी को ही बहुमत मिला है। तो इनमें से अगर आप देखेंगे तो ये चारों ही जगह पर, चारों ही जगह पर जो पहले से मुख्यमंत्री हैं उन्हीं लोग ने शपथ ली या उन्हीं लोगों को घोषणा, उनकी घोषणा की गई कि वही वहां के मुख्यमंत्री होंगे। तो गोवा में प्रमोद सावंत, नाम अच्छे से याद रखेंगे, वो वहां के नए मुख्यमंत्री बीजेपी से होंगे। मणिपुर में एन बीरेन सिंह वहां के मुख्यमंत्री बीजेपी, बीजेपी से होंगे। यूपी का तो हम जानते ही हैं। और उत्तराखंड से पुष्कर सिंह धामी, पुष्कर सिंह धामी उत्तराखंड से वहां के नए सीएम होंगे। यहाँ पे आपको नाम याद रखना है। पुष्कर सिंह धामी ने तो मुख्यमंत्री पद की शपथ भी ले ली है, ये भी आप याद रखें। साथ ही साथ आपको इस पर्टिकुलर पॉइंट में ये याद रखना है कि पुष्कर सिंह धामी जो हैं वो अपना विधानसभा चुनाव हार गए थे।
ठीक है, मैंने क्या कहा कि पुष्कर सिंह धामी उत्तराखंड के नए मुख्यमंत्री के रूप में उन्होंने शपथ ले ली, लेकिन उन्होंने विधानसभा का चुनाव अपना हार गए, मतलब वो विधायक नहीं बन पाए, लेकिन तब भी मुख्यमंत्री की शपथ उन्होंने ले ली। तो हमने पॉलिटी में ये चीज पढ़ी है कि अगर कोई व्यक्ति को मंत्री बनना है तो पहले उसे विधायक होना जरूरी होता है राज्य स्तर पर, और केंद्रीय स्तर पर मंत्री बनना है तो उसे सांसद होना जरूरी होता है। लेकिन यहाँ पर ऐसा नहीं दिख रहा, क्योंकि ये विधानसभा चुनाव हार गए, मतलब ये विधायक नहीं बने, तब भी उन्हें मुख्यमंत्री के रूप में नियुक्त कर दिया गया। तो अब यहाँ पर what is the way forward, आगे की राह क्या है, कैसे इनकी मुख्यमंत्री पद को बनाए रखा जाएगा। हमने जो पढ़ा था कि छह महीने के अंदर, विद इन सिक्स मंथ्स, छह महीने के अंदर अंदर इनको अगेन एक चुनाव लड़वाया जाएगा विधायक के पद का, और अगर वो चुनाव को जीत गए और विधायक बन गए तब तो ये मुख्यमंत्री बने रहेंगे, वरना नहीं। ठीक, ऐसे पहले भी हुआ है, पॉलिटी में आपने पढ़ा है कि यदि कोई व्यक्ति मंत्री बन जाता है और वो सांसद विधायक नहीं रहता तो छह महीने के अंदर अंदर वो सांसद विधायक बन सकता है। मतलब अगर केंद्र का मंत्री बन रहा है तो सांसद बनना जरूरी है, राज्य का मंत्री बनना है तो विधायक बनना जरूरी है, और छह महीने के लिए उसको टाइम दिया जाता है, वो बन गया तो मंत्री पद बचा रहेगा, वरना चला जाएगा। ठीक है, तो पुष्कर सिंह धामी जो है, अब बात आती है कि वो कैसे दोबारा विधायक बनेंगे। अब उत्तराखंड एक ऐसा राज्य है जहां पर सिर्फ एक सदन है, विधानसभा, वहां पे विधान परिषद नहीं। यही बात अगर उत्तर प्रदेश के लिए होती, जैसे योगी आदित्यनाथ के पहले टर्म में आप जानते हैं कि योगी आदित्यनाथ ने विधानसभा चुनाव लड़ा ही नहीं था, तब भी उनको मुख्यमंत्री बना दिया गया था, तब वो सिर्फ एक सांसद थे। तो उन्होंने क्या किया, सांसद के पद से इस्तीफा दिया और उन्हें विधान परिषद का मेंबर बना दिया गया। तो चाहे विधानसभा के मेंबर हो, चाहे विधान परिषद के मेंबर हो, आप विधायक कहलाओगे और मुख्यमंत्री बने रह सकते हो। तो योगी आदित्यनाथ के फर्स्ट टर्म में उन्हें सांसद के पद से इस्तीफा दिलाया गया, क्योंकि सांसद रहते रहते आप राज्य के मुख्यमंत्री नहीं बन सकते, तो वहां के पद से इस्तीफा दिलाया गया। फिर राज्य के विधायक का पद उनको हासिल करना जरूरी था, तो वहां पे एक सेकेंड हाउस थी विधान परिषद उत्तर प्रदेश में, वहां से उनको विधायक बनवाया गया और तब वो मुख्यमंत्री बने रहे। ठीक है, तो हमेशा सेकेंड हाउस या अपर हाउस या उच्च सदन को ज्यादा इजीली यूज किया जाता है मंत्री पद को, मंत्री के पद को बचाने के लिए। जैसे आप जानते हैं कि जो बीजेपी का पहला टर्म था उसमें अरुण जेटली जो है वो अपना लोकसभा चुनाव हार गए थे, फिर उन्हें गुजरात से राज्यसभा की सीट के लिए खड़ा करवाया गया था और वो गुजरात से जीते थे, राज्यसभा के सांसद बने थे और तब जाकर के वो उनका मंत्री पद बना हुआ था।
और अपर हाउस या उच्च सदन का इस्तेमाल इसलिए किया जाता है क्योंकि वहां पे जो वोट डालने वाले लोग रहते रहते हैं वो विधायक ही रहते हैं, और कोई ऐसी जगह जहां पे विधानसभा में उसी पार्टी के विधायक ज्यादा हैं तो जाहिर सी बात है वो लोग तो अपनी पार्टी के ही कैंडिडेट को वोट देंगे। जैसे अरुण जेटली को गुजरात से खड़े करवाया गया था राज्यसभा के लिए, तो गुजरात की विधानसभा में ज्यादा कौन सी पार्टी के लोग थे? बीजेपी के लोग थे। तो जाहिर सी बात है कि वही लोग तो वोट डालेंगे क्योंकि राज्यसभा के सदस्यों के लिए वोट विधानसभा वाले डालते हैं। तो इस वजह से उन लोगों ने ये बात तय थी कि अगर राज्यसभा से गुजरात से खड़ा करवाया जाएगा तो राज्यसभा से वही कैंडिडेट जीतेगा जो बीजेपी का होगा। तो अक्सर ऐसा किया जाता है क्योंकि विधायक उसी पार्टी के ज्यादा हैं गुजरात में। तो अक्सर ऐसा स्मृति ईरानी के साथ भी ऐसा हुआ था, वो भी अपना चुनाव हार गई थी पहले लोकसभा का और फिर उनको फिर से राज्यसभा का मेंबर बनाया गया था। तो इन लोगों को ऐसे ऐसे विधान ऐसे ऐसे राज्यसभा की सीटों से खड़ा कराया जाता है जिन जिन राज्यों में उस ही पार्टी के विधायक ज्यादा है, क्योंकि विधायक ही राज्यसभा के मेंबर्स को चुनते हैं। Same goes with state level. State level में भी जो उच्च सदन होता है, जैसे उत्तर प्रदेश में जो उच्च सदन विधान परिषद था, वहां पे मैक्सिमम सदस्यों की जो इलेक्शन होता है वो उस राज्य के विधायक ही करते हैं। हालांकि आप जानते हैं कि विधान परिषद में चुनाव का तरीका काफी अलग होता है, पर कम से कम एक तिहाई ही सही विधान परिषद के एक तिहाई सदस्यों को उस राज्य के विधायक जो विधानसभा के वही तो चुनते हैं, विधानसभा के विधायक ही तो चुनते हैं। तो उनमें से कोई एक सीट खाली करा दी गई और उनको वहां से खड़ा करा दिया गया योगी आदित्यनाथ को, और फिर विधायकों ने वोट डाला और वो चुन लिए गए। और विधायक कौन थे? बीजेपी के विधायक ज्यादा थे उस बात विधानसभा में, है ना? समझ में आ रही बात? कुल मिलाकर के जहां पर उच्च सदन होते हैं, जैसे केंद्र स्तर पर राज्यसभा में पॉसिबल है, और राज्य स्तर पे जहां जहां उच्च सदन होते हैं वहां तो बड़ा आसान होता है कि पहले मंत्री नियुक्त कर लो और फिर उच्च सदन का मंत्री उच्च सदन का उनको विधायक बना दो, ठीक है। लेकिन उत्तराखंड में पेच ये फंसता है कि वहां पे कोई उच्च सदन है ही नहीं। उत्तराखंड की जो विधानमंडल है वो एक सदनीय है, वहां पे सिर्फ विधानसभा है। तो वहां पर ये ऑप्शन ही नहीं है कि हम विधायकों द्वारा प्रेजेंट मंत्री को हम चुनवा सके। इस वजह से क्या किया जाएगा कि विधानसभा में, गौर से सुनिए क्या बोल रही हूँ, उत्तराखंड की जो विधानसभा है उनमें कुछ ऐसी सीटें हैं जो बीजेपी की बहुत पक्की सीट है, जहां से उनको एकदम श्योरिटी है कि उनके ही कैंडिडेट जीतते हैं, उनके उनके ही कैंडिडेट जीतते आए हैं, और मैं कह सकती हूँ काफी सेफ सीट है बीजेपी की। तो वहां से किसी विधायक को पद छुड़वाया जाएगा, उनको कहा जाएगा कि आप पद से हट जाइए, और वहां पे फिर एक उपचुनाव होगा और पुष्कर सिंह धामी को वहां से खड़ा करवाया जाएगा, ठीक है। हालांकि इसमें तब भी रिस्क होता है क्योंकि अगर आप विधानसभा चुनाव करवा रहे हो मतलब लोग वोट डाल रहे हैं, तो जरूरी नहीं है कि लोग उनको जिताए ही, पर मैंने कहा सेफ सीट चुनी जाएगी। सेफ सीट मतलब जिनको हंड्रेड परसेंट पक्का है कि वहां से आप किसी को भी खड़े कर दो, लोग उनके ही पार्टी के कैंडिडेट को वोट डालेंगे। तो ऐसी ही कोई विधानसभा सीट उत्तराखंड की खाली करवाई जाएगी बीजेपी के कैंडिडेट को बोल करके, और वहां पे इनको खड़े करवाया जाएगा, और वहां पे उपचुनाव के जरिए फिर अगर ये विधायक बन जाएंगे तब इनका मुख्यमंत्री पद बना रहेगा, वरना नहीं।
ठीक है, तो आप आगे यही होगा कि अगले छह महीने में कोई एक बीजेपी की उत्तराखंड की विधानसभा सीट खाली करवा करके इन्हें वहां से उपचुनाव के लिए खड़ा करवाया जाएगा और फिर जब आम चुनाव होंगे और ये जीतेंगे तब मुख्यमंत्री पद बना रहेगा। पर थो भी थोड़ा बहुत ये रिस्की होता है, लेकिन वहां पे उच्च सदन है ही नहीं तो फिर और कोई रास्ता है भी नहीं। ठीक है, तो ये थोड़ा सा पॉइंट करंट से रिलेटेड आप पॉलिटी का ध्यान में यहाँ पर रखेंगे। छह महीने वाला आर्टिकल 75 में जो मैं बार बार बताते आती हूँ कि किसी भी मंत्री को केंद्रीय स्तर का अगर मंत्री है तो छह महीने के अंदर उसे बनना जरूरी है, और अगर ये राज्य स्तर की बात है तो ये बात आर्टिकल 164 में दी गई है। आर्टिकल 164 में राज्य के विधायकों के लिए, राज्य के मंत्रियों के लिए बात कही गई है कि राज्य में कोई मंत्री बनता है तो छह महीने के अंदर अंदर उसे विधायक बनना जरूरी है। सांसदों के लिए बात 75 में दी गई है और विधायकों के लिए बात एक में दी गई है। क्लियर है ये बात? ठीक, तो भाई कौन कौन नए मुख्यमंत्री बने, कुछ ने कि उसकी घोषणा हुई, कुछ ने शपथ ली है। आपके एग्जाम तक तो सभी शपथ ले ही लेंगे, वो तो करंट की न्यूज रहेगी ही, बाकी उससे जुड़े छोटे छोटे जो पॉलिटी के लीड्स हैं वो आप ध्यान में जरूर रखें। ठीक है, चलिए मूव ऑन करते हैं अगली न्यूज पर। हम एक हमने राष्ट्रपति की नियुक्ति के बारे में पढ़ा, तो मैंने आपको बताया था इंटरनेशनली जितने पॉलिटिकल अपॉइंटमेंट्स है वो हम कवर करेंगे। तो तुर्कमेनिस्तान, मिडिल एशिया मतलब मध्य एशिया का एक देश तुर्कमेनिस्तान, वहां पे एक नए राष्ट्रपति का चुनाव हुआ है। उनका नाम हिंदी में पढ़ना बड़ा अजीब लग रहा है, इसलिए मैंने इंग्लिश वालों के लिए इंग्लिश में भी इनका नाम लिख दिया है, सरदार बर्दी मुहामेदोव। पता नहीं कैसे याद करोगे आप लोग, कुछ वर्दी वर्दी करके इसको डिकोड करके याद करना, ठीक है, सरदार वर्ड से याद हो जाएगा। बर्डी मखामेदोव वहां के नए राष्ट्रपति नियुक्त किए गए हैं। तो अपॉइंटमेंट्स में तो क्वेश्चंस आते हैं डायरेक्टली, तो ये एक डायरेक्टली कि तुर्कमेनिस्तान के वहां के प्रेसिडेंट नए नियुक्त हुए सरदार बर्दी मखामेदोव। तुर्कमेनिस्तान आप जानते हैं कि अर्स्टवाइल यूएसएसआर का एक हिस्सा था, पुराना जो सोवियत संघ है उसे टूटकर जो पांच राज्य बने थे, Kazakhstan, Kyrgyzstan, Uzbekistan, Turkmenistan and Tajikistan, ये पांचों राज्य वर्तमान के मध्य एशिया में आते हैं, उनमें से एक राज्य है तुर्कमेनिस्तान। तो जब भी वहाँ पे कुछ नई, कहीं पर भी कोई नई नियुक्ति आती है तो वो देश के बारे में आप थोड़ी बहुत जानकारी हासिल करें। मैंने अपने पहले की वीडियोस में भी आपको कहा कि तुर्कमेनिस्तान में नए राष्ट्रपति नियुक्त किए तो नाम तो पढ़ना ही है, साथ ही साथ तुर्कमेनिस्तान यूएसएसआर का एक हिस्सा था, ये भी याद रखें। दूसरी बात याद रखें कि वहाँ की राजधानी क्या है, वहाँ की करेंसी क्या है, एक्सेट्रा। तो तुर्कमेनिस्तान जो है उसकी राजधानी अशगाबत और वहाँ की जो करेंसी है वो तुर्कमेनिस्तानी मानत है। वहाँ की जो संसद है, हम पॉलिटी के पॉइंट ऑफ व्यू से पढ़ रहे तो याद रखना कि हर देश में कौन सी संसद है, या मैं कहूँ संसद का नाम क्या है, वो भी अगर आप ध्यान में रखें तो अच्छी बात है। जैसे कि आपको मैं बताती हूँ कि इंडिया की जो संसद है उसका नाम पार्लियामेंट है, ब्रिटेन की संसद का नाम पार्लियामेंट है, यूएस की जो संसद है उसका नाम कांग्रेस है, ठीक है। अभी रशिया जो है, रशिया वो न्यूज़ में है, तो ध्यान रखें कि उसकी जो संसद है उसका नाम है फेडरल असेंबली। हम ड्यूमा सोचते हैं, पर ध्यान रखना ड्यूमा जो है रशिया का जो निम्न सदन है, जो लोअर हाउस है, उसका नाम है। रशिया की संसद का नाम है फेडरल असेंबली। यूक्रेन की बात कर ले हम तो यूक्रेन में जो संसद है उसका नाम है वर्खोवना राडा। यूक्रेन भी अभी न्यूज में है, तो वहां की भी संसद का नाम आप याद रखें वर्खोवना, वर्खोवना राडा, ठीक है। फेडरल असेंबली रूस की संसद का नाम है, वर्खोवना राडा यूके की संसद का नाम है, नेशनल काउंसिल तुर्कमेनिस्तान की संसद का नाम है। जो दो, जो भी देश किसी भी वजह से न्यूज में रहते हैं, वहाँ की राजधानी, वहाँ की करेंसी, वहाँ की संसद के नाम आप जरूर नोट डाउन कर लेंगे। तो मिडिल एशिया के ये देश, यहाँ पे राष्ट्रपति चुनाव, खास बात यह है कि हर सात साल में एक बार होते हैं। ज्यादातर देशों में चार या पांच साल का कार्यकाल होता है राष्ट्रपति का, पर यहाँ पर कार्यकाल होता है सेवन इयर्स। तो इनके पहले जो भी राष्ट्रपति थे वो सेवन इयर्स तक के रहे थे, उनका नाम था गुरबांगुली बर्डी मुखामेदेव। ये पूर्व राष्ट्रपति थे, ये 2022 तक के उन्होंने सात साल का टर्म मूव, अ, पूरा किया, उसके बाद ये अगले सात साल के लिए चुने गए, ठीक है। तो इतनी बातें इस न्यूज से रिलेटेड, बढ़ते हैं आगे। उसके बाद कुछ चीजें जो कोर आपके सब्जेक्ट से रिलेटेड है। हाल ही में सरकार ने लोकसभा में अनुदान की मांग का तीसरा बैच पेश किया। अब यहां से इस न्यूज से अनुदान की मांग, ये वर्ड हाईलाइट होता है। ऐसा है कि टाइम टू टाइम गवर्नमेंट जो है लोकसभा में कुछ ना कुछ पैसों की ग्रांट की पेशकश रखती है। मतलब ये कि हमें इतने पैसे निकालने हैं, हमें इतने पैसे निकालने हैं, हमें इतने पैसे निकालने हैं। ऐसे सरकार के जितने भी विभाग हैं, विभागों के कामों के लिए उनको जो पैसे चाहिए रहते हैं वो संसद के सामने रखती है प्रस्ताव कि हमें इसे इतना इतना पैसा इसके लिए चाहिए। फिर जब लोकसभा में वो पारित होता है तब विनियोग विधेयक पारित होता है, तब जाकर के उतना पैसा निकाल करके सरकार को दिया जाता है। तो बजट के बाद भी बीच बीच में अनुदान की मांगे रखी जाती हैं। तो भाई अनुदान की मांग जो है, this is called as demands for grants, demands for grants, ठीक है। अलग-अलग विभाग ये अनुदानों की मांग करते हैं कि हमारे विभाग को इतना दिया, दिया जाए, हमारे विभाग को उतना दिया जाए। तो हाल फिलहाल में हमने देखा कि सरकार ने अनुदान की मांग पेश की, ठीक है, क्योंकि ये पूरा जो बजट का सत्र चल रहा था उसके बाद धीरे-धीरे अनुदान मांगे जाते हैं, तो ये न्यूज़ में था, तो इसके जरिए अनुदान की मांग पर हम थोड़ा एक नज़र डाल लेते हैं। तो क्या है अनुदान की अनुपूरक मांग क्या है?
अनुदान की मांग तो बजट के सेशन के दौरान ही आती है, फिर बाद में धीरे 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 जो बाद में पेश किए जाते हैं वो अनुपूरक मांगे होती हैं। तो पहले इस टेक्स्ट को पढ़ लेते हैं, फिर मैं आपको समझाती हूँ। इस अनुदान की आवश्यकता तब होती है जब संसद द्वारा वर्तमान वित्त वर्ष के लिए किसी विशेष सेवा हेतु विनियोग विधेयक के माध्यम से अधिकृत राशि अपर्याप्त पाई जाती है। तो क्या है, बजट में जितने पैसे दिए जाते हैं और उसके अलावा जितने पैसे लिए जाते हैं उसके अलावा बहुत सारे तरह के ग्रांट्स का उल्लेख हमारे संविधान में है। उनमें से एक आपकी अनुपूरक मांग है। अगर विनियोग विधेयक के जरिए यानी कि बजट के दौरान जितने पैसे निकाले गए विनियोग विधेयक के जरिए वो पैसे कम पड़ जाएं, तब यह अनुपूरक मांग के जरिए एक्स्ट्रा पैसे लिए जाते हैं। तो ऐसी ही एक अनुपूरक मांग रखी गई कि भाई किसी विभाग को, किसी सरकार के विभाग को जो पैसे अलॉट किए गए थे बजट के दौरान उसमें कमी लगी, तो इन लोगों ने एक अनुपूरक मांग रखी कि हमें अनुपूरक अनुदान दिया जाए। ठीक है, और अनुपूरक के साथ ही और भी तरह के ग्रांट्स होते हैं जो सरकार टाइम टू टाइम साल में संसद से मांगती रहती है। तो यहाँ पर आ जाते हैं वो सारे तरह के अनुदानों के प्रकार। ठीक है, यह अनुदान वित्तीय वर्ष की समाप्ति से पहले संसद द्वारा प्रस्तुत और पारित किया जाता है। मतलब अगर मान लीजिए किसी सरकार को मान लीजिए 100 करोड़ दे दिए गए बजट के दौरान काट छाट होने के बाद भी, अब बीच बीच में अगर सरकार को जरूरत पड़ती रहती है तो इनमें से किसी भी कैटेगरी के अंदर वो एक्स्ट्रा पैसे मांगती है। मांगने के बाद वो पैसे जायज़ तरीके से निकाले जा रहे हैं कि नहीं, उनकी मांग जायज़ है कि नहीं, जो पैसा दिया जा रहा है उसका पूरा हिसाब किताब उस वित्तीय वर्ष के अंत तक हो जाता है, उन्हें पूरा हिसाब किताब देना पड़ता है। ठीक है, तो कुल मिलाकर के बजट के बाद साल भर में अलग-अलग वजहों से यदि सरकार को संचित निधि से पैसा चाहिए रहता है तो वो इन तरीकों से संचित निधि से पैसा निकालती है, जिनमें से एक अनुदान की मांग अभी की गई अनुपूरक मांग। तो यहाँ पर जो बाकी की तरह के अनुदान होते हैं उनको एक नज़र में देख लीजिए। एक होता है अतिरिक्त अनुदान, एडिशनल ग्रांट, दूसरा होता है अधिक अनुदान, एक्सेस ग्रांट, तीसरा होता है प्रत्यानुदान, वोट ऑफ क्रेडिट, चौथा होता है अपवाद अनुदान, एक्सेप्शनल ग्रांट, आखिरी में होता है सांकेतिक अनुदान या टोकन ग्रांट। देखिए, जो एडिशनल ग्रांट होता है ये तब मांगा जाता है जब चालू वित्तीय वर्ष में हमने बजट के दौरान अगर कोई नई सेवा के बारे में नहीं बताया, हमने ऐसा बोला कि हमें, अ, हमें एक सौ करोड़ चाहिए इस पर्टिकुलर योजना के लिए, लेकिन उन्होंने ये सोच नहीं पाया कि आगे आने वाले एक साल में कोई नई सेवा भी हो सकती है और उसके लिए पैसे नहीं ले पाए, और चलते वर्ष में हमको किसी योजना के लिए कोई नई सर्विस जनरेट करनी हो और उस सर्विस के लिए पैसों की ज़रूरत हो, तब फिर संसद से एक एडिशनल ग्रांट मांगा जाता है, एक अतिरिक्त अनुदान मांगा जाता है। तो याद रखना, न्यू सर्विस, कोई नई सेवा अगर किसी विभाग को लॉन्च करनी है चालू वित्तीय वर्ष में, जिसका उल्लेख उन्होंने बजट के दौरान नहीं किया था, उसके लिए जो अनुदान मांगा जाता है वो अतिरिक्त अनुदान। चालू वित्तीय वर्ष में कोई नई सेवा के लिए अगर उनको अचानक पैसे चाहिए होंगे और उसका उल्लेख उन्होंने ओरिजिनल बजट में नहीं किया था, अचानक से वो नई सर्विस स्टार्ट कर रहे हैं, तो उसके लिए जो पैसे मांगते हैं वो लोग चलते वित्तीय वर्ष में, उसे हम कहते हैं अतिरिक्त अनुदान। ठीक है, अधिक अनुदान एक्सेस ग्रांट, इसमें ऐसा होता है कि मान लीजिए उन्होंने नई सर्विस या फिर अनुपूरक मांग के लिए जो पैसे कम पड़े उसके लिए अगर उनको पैसे चाहिए थे और उन्होंने अपने से खर्च कर दिए। मैं सिंपल सी बात बता रही हूँ, अगर आप कंफ्यूज हो रहे होंगे, जो अभी चर्चा में है वो अनुपूरक मांग, अनुपूरक मांग को बोला जाता है सप्लीमेंट्री ग्रांट। सप्लीमेंट्री ग्रांट, देखो सप्लीमेंट्री ग्रांट का मतलब सिंपल होता है कि मान लीजिए मैंने बोला कि मेरी एक योजना है जिसके लिए मुझे सौ करोड़ चाहिए, अभी बोल तो दिया, लेकिन जब मैंने योजना चलाई तो मुझे लगा कि सौ करोड़ जो है वो कम पड़ेंगे, तो मुझे ना बीस करोड़ की और ज़रूरत है, तो मैं ना बीस करोड़ की जो बीच में मांग करूंगी उसी पर्टिकुलर चलती हुई योजना के लिए जो बीस करोड़ की मैं मांग बीच में करूंगी वो अनुपूरक मांग के तहत करूंगी कि बजट के दौरान मैंने बोला था सौ करोड़ चाहिए इस योजना के लिए, पर मुझे लग रहा है बीस करोड़ और चाहिए होंगे, तो बीस करोड़ मैंने अनुपूरक मांग के जरिए हासिल किया और वही मांग अभी रखी गई थी। अब मान लीजिए उस बीस करोड़ को मैंने अगर मांगा मिले उसके बाद मैंने यूज किया तब तो वो सप्लीमेंट्री ग्रांट, लेकिन अगर मैंने बीस करोड़ को अपनी जेब से लगा दिया कि यार अभी जरूरत है, सौ करोड़ में काम नहीं हो रहा है, बीस करोड़ चलो हम लगा देते हैं, और जेब से जब लगा लिया तो जेब से मैं पैसा थोड़ी भरूंगी, मुझे चाहिए संचित निधि से मुझे पैसा मिल जाए। और पहले खर्च कर दिया वो एक्स्ट्रा बीस करोड़ और फिर अगर हमने संचित निधि से मांगा तो वो एक्सेस ग्रांट। तो कुल मिलाकर के ना ये सप्लीमेंट्री ग्रांट प्रीपेड है और एक्सेस ग्रांट पोस्टपेड है, मतलब एक ही है, बस इसमें पहले पैसे मांग लिए जाते हैं एक्स्ट्रा वाले, फिर खर्च खर्च कर किए जाते हैं, और एक्सेस ग्रांट में पहले पैसे खर्च कर दिए जाते हैं फिर मांगे जाते हैं। ये प्रीपेड है, ये पोस्टपेड है, है ना। मतलब इसमें ऐसा रहता है कि संचित निधि जो है वो बाद में आपको पैसा देगी और इसमें रहता है कि पहले संचित निधि आपको पैसा दे देती है। सेवाएं वही रहती है जिनका उल्लेख पहले है। एडिशनल ग्रांट में केस अलग है, वो नई सेवा के लिए पैसे मांग रहे, कोई ऐसी योजना थी जिसका उल्लेख नहीं था उसके लिए पैसे मांगना बीच में, उसे आप एडिशनल ग्रांट बोलोगे। पर चलती हुई कोई सेवा जिसके लिए आपने पैसे ले चुके उसमें पैसे कम पड़े अगर, और आपने पहले मांगे फिर खर्च किए, तो अनुपूरक मांग जो अभी रखी गई है। और दूसरी चीज, अगर आपने पहले खर्च कर दिए फिर मांगे तो एक्सेस ग्रांट, अधिक अनुदान। समझ में ये बात? इसमें कोई नई सेवा इन्वॉल्व नहीं होती, पहले से जो योजना है उसी के लिए जब एक्स्ट्रा पैसे चाहिए रहते हैं तब यूज होता है। ठीक है, फिर वोट ऑफ क्रेडिट, ये तो आप पढ़ते ही हैं, इसको हम ब्लैंक चेक कहते हैं।
ब्लैंक ब्लैंक चेक। तो ये वो होता है कि मान लीजिए ऐसे ही हमको चालू वित्तीय वर्ष में कुछ एक्स्ट्रा पैसों की जरूरत पड़ जाए, लेकिन हम एग्जैक्टली ये ना बता पाए संचित निधि, ये ना बता पाए लोकसभा को कि इसकी एक एक पाई कहाँ कहाँ खर्च होने वाली है, कितना एग्जैक्ट अमाउंट कहाँ कैसे खर्च होने वाला है, और हम सिर्फ इतना चाह रहे हैं कि भाई हमको एक मुश्त पचास करोड़ आप दे दो, हम इसका हिसाब किताब आपको बाद में दे देंगे। तो इस पर अगर मान लीजिए वो पचास करोड़ की राशि दे दी जाती है जिसकी डिटेलिंग नहीं है, तो ऐसी राशि जो है वो अप्रत्याशित कारणों से दी जा रही है ना, इसलिए इसे प्रत्यानुदान कहा जाता है, इसलिए इसे ब्लैंक चेक कहा जाता है, क्योंकि एग्जैक्टली ये पैसा कहाँ कैसे खर्च होने वाला है ये नहीं पता, पर विभाग कह रहे हैं कि हमको इतने पैसों की जरूरत है। तो वोट ऑफ क्रेडिट के जरिए वो लोग थोड़े से एक्स्ट्रा उधार लेकर रखते हैं बीच में कि हमें लगता है कि हमें पैसों की ज़रूरत पड़ेगी, लेकिन वो अभी इस बता इसको बताने के हालत में नहीं रहते कि वो पैसा एग्जैक्टली कहाँ कैसे खर्च होने वाला है। तो ये एक्स्ट्रा थोड़ा सा क्रेडिट या उधार के रूप में ये लोग जो पैसे लेते हैं उसको हम कहते हैं प्रत्यानुदान, और इसको ब्लैंक चेक कहा जाता है। ठीक है, उसके बाद एक्सेप्शनल ग्रांट। एक्सेप्शनल ग्रांट थोड़ा सा एडिशनल ग्रांट के जैसा ही होता है अपवाद अनुदान। फर्क इतना है कि ऐसा नहीं है कि कोई अचानक से नई सेवा आ गई, ऐसा नहीं। अगर मान लीजिए पूरी सुनियोजित तरीके से कोई नया प्रयोजन होता है, कोई नया प्रोग्राम बनता है, और वो ज़रूरी नहीं कि वो नया प्रोग्राम, वो नई सर्विस, वो नई योजना सिर्फ उसी वित्तीय वर्ष से रिलेटेड हो, अचानक से गवर्नमेंटल मीटिंग के जरिए कोई नया ही प्रोजेक्ट स्टार्ट हो जाए, नया प्रोजेक्ट स्टार्ट हो जाए, और वो आगे आने वाले कई सालों तक के लिए बनाया गया हो पर शुरू अभी किया गया हो, और वो क्योंकि बजट के दौरान नहीं अनाउंस हुआ था, सोचा नहीं गया था, तो अचानक से बीच में सोचा गया, अब उसको आज से आपको या कुछ महीने के बाद से उसको स्टार्ट करना तो उसके लिए भी पैसे चाहिए। तो ऐसे किसी नए तरह के प्रोजेक्ट के लिए हम जो ग्रांट संचित निधि से निकालते हैं उसको हम कहते हैं अपवाद अनुदान, एक्सेप्शनल ग्रांट। देखो एडिशनल ग्रांट चलती हुई किसी योजना में कब जब कोई नई सेवा आपको जारी करनी है उसके लिए लिया जाता है, पर मान लीजिए आपने अचानक से एक नई योजना, एक नया प्रोजेक्ट, कोई नया प्रयोजन ही शुरू कर दिया जिसके बारे में कुछ क्लू ही नहीं था स्टार्टिंग में, और उसके लिए फिर पैसे चाहिए, तो एक्सेप्शनल ग्रांट में होता है। ठीक है, ये नहीं बड़े पैमाने की कोई योजना है, कोई नया प्रोजेक्ट है, उसके लिए पैसे ले जाते हैं, और इसमें चलती हुई कोई योजना में कोई नई सेवा ऐड करनी है उसके लिए पैसे चाहिए तो एडिशनल ग्रांट में लिए जाते हैं। ठीक है, चलती हुई योजना या सेवा में पैसे कम पड़ गए तो अनुपूरक मांग या एक्सेस ग्रांट से लिए जाते हैं। हमें एग्जैक्टली पैसों की डिटेलिंग नहीं पता पर हमको एक्स्ट्रा पैसे चाहिए तो वोट ऑफ क्रेडिट से लिए जाते हैं। ठीक है, और आखिरी में सांकेतिक अनुदान का मतलब ये होता है कि अगर मान लीजिए जब बजट के जरिए पैसे दिए गए थे, मेरा विभाग मान लीजिए रक्षा विभाग है, मेरे विभाग की दो सेवाएं हैं, एक सेवा के लिए मुझे पचास करोड़ दिए गए, दूसरी सेवा के लिए मुझे पचास करोड़ दिए गए, लेकिन मुझे ऐसा लग रहा है बीच में कि जो प्रोजेक्ट वन है या सर्विस वन है जिसके लिए मुझे पचास करोड़ दिए गए वो काम तीस करोड़ में भी हो जाएगा, लेकिन ये जो दूसरी सर्विस है इसमें मेरे को सत्तर करोड़ चाहिए।
तो मुझे इतना पता है कि मेरे पास 100 करोड़ हैं, लेकिन जिस हिसाब से वो मुझे दिए गए कि भाई तुम्हारा प्रोजेक्ट वन के लिए तुमको या सेवा सर्विस वन के लिए तुमको 50 करोड़, सर्विस टू के लिए 50 करोड़ दिए गए, मुझे लग रहा है ये काम 30 करोड़ में हो जाएगा और ये वाले काम के लिए मुझे 70 करोड़ चाहिए, तो मैं क्या करवाऊंगी, मैं यहाँ से 20 करोड़ यहाँ से ट्रांसफर कर लूंगी। मतलब कुछ नहीं है, मेरे पास 100 करोड़ तो है, पर यहाँ का 20 करोड़ मैंने इस सर्विस के लिए यूज की, तो मुझे ये रीअप्रोप्रिएट करवाना पड़ेगा। इन्हें सदन में जाके मैं जो बताना पड़ेगा कि मैंने कोई नया पैसा नहीं ली, मुझे कोई नया पैसा चाहिए भी नहीं, उन 100 करोड़ में बस मैं जो है यहाँ पे 50-50 इन्वेस्ट करना चाह रही थी, यहाँ पे मैंने 30 और 70 इन्वेस्ट किया, तो बस रीअप्रोप्रिएट होता, हो जाता है। मतलब जो खाते में चढ़ता है कि सर्विस ए में 50 करोड़, सर्विस बी में 50 करोड़, वो सिर्फ ऐसा हो जाएगा 30 और 70 करोड़, ऐसा हो जाएगा। तो इस चीज के लिए जो विधेयक आता है ना, उसको हम कहते हैं सांकेतिक अनुदान, टोकन। यानी सिर्फ टोकन के तौर पर ये ग्रांट आता है, इसमें कोई नया पैसा निकाला नहीं जाता, इसमें सिर्फ सबको ये बताया जाता है कि हमने पैसे को इधर से इधर शिफ्ट किया है। तो सिर्फ वो शिफ्टिंग को इंडिकेट करने के लिए एक टोकन के रूप में ये ग्रांट मांगा जाता है कि भाई मुझे इधर से 20 करोड़ इस योजना में चाहिए, मुझे 20 करोड़ के एक्स्ट्रा चाहिए इस योजना से इस योजना में, ऐसा बोला जाता है। तो संचित निधि से नया पैसा नहीं निकल रहा है, बस एक से दूसरे में शिफ्ट हो जा रहा है, ठीक है, इसलिए एक सांकेतिक अनुदान बोला जाता है इसे। क्लियर है? आई होप समझ में आया आपको। ये एक्स्ट्रा टाइप के अनुदान है जो बजट के बाद दिए जाते हैं, 1 2 3 4 5 6, और ये जो मांगा गया सप्लीमेंट्री ग्रांट, ये सात सेवन टाइप्स के अनुदान होते हैं, जिसमें से supplementary grant, additional grant, excess grant ये आर्टिकल 115 में दिए गए हैं, और ये जो बाकी के हैं ये आर्टिकल 116 में दिए गए हैं, ठीक है। तो ये अनुपूरक मांग, अतिरिक्त मांग और अधिक मांग ये 115 में है, और बाकी के जितने हैं वो 116 में दिए गए हैं, तो इसे भी एक बार रिवाइज कर लीजिएगा। क्लियर है चीज? ठीक है, आई होप आपको समझ में आई हूँ। तो भाई ऐसी सप्लीमेंट्री ग्रांट सरकार ने अभी लोकसभा के सामने पेश की है, अनुपूरक या अनुदान की जो मांग लिखी हो ना, मैं एक्चुअली वो अनुदान की अनुपूरक मांग है, उस हेडिंग को थोड़ा सुधार लेंगे, अनुदान की अनुपूरक मांग पेश की गई। ठीक, समझ में आई? बढ़ते आगे। अगली न्यूज भी अगेन कोर आपके एक सब्जेक्ट से रिलेटेड है पॉलिटी के, वो है national commission for scheduled tribe. दरअसल न्यूज ये है, ये national commission for scheduled tribe चर्चा में इसलिए है क्योंकि अगर आप यहाँ पढ़ सकते हैं, संसदीय समिति की हालिया रिपोर्ट के अनुसार राष्ट्रीय अनुसूचित जनजाति आयोग पिछले 4 वर्षों से निष्क्रिय है तथा उसके द्वारा इन 4 वर्षों में संसद के समक्ष एक भी रिपोर्ट प्रस्तुत नहीं की गई है।
तो नेशनल कमीशन फॉर एसटी के ऊपर एक कमेटी बैठाई गई थी कि इसकी वर्किंग कैसे चल रही है, और इसमें बात आई कि ये चार साल से सिर्फ मुफ्त का पैसा खा रहे हैं इसके एम्प्लॉयज, वो कोई काम नहीं कर रहे हैं, एक्टिव नहीं दिख रहे हैं, चार साल से कोई रिपोर्ट भी इन्होंने प्रेजेंट नहीं की। इनको एक रिपोर्ट प्रेजेंट करनी चाहिए थी जिसमें इनके नए नए काम दिखने चाहिए थे, ऐसा कुछ भी नहीं। तो पूरी तरह से इनएक्टिव स्टेज में दिख रहा है national commission for scheduled tribe, और इस वजह से ये चर्चा में है। ठीक है, अब क्योंकि चर्चा में है तो इसे जानना जरूरी है कि ये है क्या। तो भाई हम जानते हैं कि केंद्रीय स्तर के संवैधानिक आयोग में आर्टिकल 338, आर्टिकल 338 के तीन हिस्से किए गए, 338, 338A, 338B, और इसमें जो रिजर्व क्लासेस हैं उनके लिए तीन आयोगों का गठन किया गया, national commission for SC, national commission for ST और अभी-अभी national commission for OBC, NCBC, NCSC, NCST। ये तीनों ही तरह के आयोग 338 के सब पार्ट्स के रूप में गठित किए गए हैं। केंद्र स्तर के आयोग होते हैं जिसके सदस्यों की नियुक्ति राष्ट्रपति करता है, और इनका काम, जाहिर सी बात है अगर ये रिजर्व क्लासेस के लिए राष्ट्रीय आयोग है तो इनका काम पूरे देश में इन पर्टिकुलर वर्गों के ऊपर, उनके डेवलपमेंट के ऊपर, उनकी समस्याओं के ऊपर नजर रखना है, रिपोर्ट बनाना है, उनके लिए कार्य करना है। ठीक है, और इन्हीं में से जो नेशनल कमीशन फॉर एसटी है इसके ऊपर रिपोर्ट आई है कि ये अपना कार्य ठीक से नहीं कर रही है। ठीक, तो आपको इससे रिलेटेड कुछ बातें पढ़नी है। बहुत सारी चीजें मैंने स्लाइड्स में लिखी हैं, आप इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, बाद में पीडीएफ में, मैगजीन में भी आपको अवेलेबल हो जाएगा। चलिए एक रीडिंग मारते हैं। तो देखिए, national commission for S NCST, national commission for ST की अगर स्थापना देखें तो इसकी स्थापना 338 में संशोधन करके, 89 संशोधन करके 2003 में 338 ए के अंडर की गई है। तो एक्चुअली क्या है ना, 338 जो है वो एनसीएससी है, national commission for scheduled tribe, और ये जो एनसीएसटी की बात की जा रही है ये 338 ए है, जो 89th अमेंडमेंट 2003 के जरिए अस्तित्व में आया। तो पहले अनुसूचित जाति आयोग था, फिर इस संशोधन के जरिए 338 ए में अनुसूचित जनजाति आयोग ये वाला अस्तित्व में आया। और जाहिर सी बात है क्योंकि एक अनुच्छेद में है तो ये एक संवैधानिक निकाय है, it is a constitutional body. ठीक, इसका उद्देश्य जो चीजें मैंने कही बस वो थ्योरेटिकल वे में है। अन्य बातों के साथ साथ एनसीएसटी को संविधान के तहत या किसी अन्य कानून के तहत या सरकार को किसी अन्य आदेश के तहत एसटीज को प्रदान किए गए विभिन्न सुरक्षा उपायों के क्रियान्वयन की निगरानी करने और ऐसे सुरक्षा उपायों के कामकाज का मूल्यांकन करने की शक्ति प्रदान की गई। चाहे संविधान हो चाहे कोई अधिनियम, शेड्यूल्ड ट्राइब्स को जो भी फैसिलिटी प्रोवाइड करती गवर्नमेंट उसके ऊपर निगरानी करना, उसका अवलोकन करना, उसे मैनेज करना इनका मेन काम है। ठीक है, संरचना की बात कर लें कि इस आयोग में कितने सदस्य होते हैं, तो इस आयोग में एक अध्यक्ष होता है, एक उपाध्यक्ष होता है, ठीक है, एक चेयरमैन होता है, एक वाइस चेयरमैन होता है और तीन पूर्णकालिक सदस्य होते हैं। तो एक, दो और ये तीन, यानी तीन, चार, पाँच, छह, कुल मिलाकर के सिक्स मेंबर्स होते हैं। थ्री मेंबर्स, एक वाइस चेयरमैन और एक चेयरमैन, ठीक, जिसमें कंपलसरी है कि एक फीमेल मेंबर इसमें होना ही चाहिए, ठीक, जैसे कि इस फर्स्ट पॉइंट में भी आप देख सकते हैं। कार्यकारी अध्यक्ष, उपाध्यक्ष और एनसीएसटी के सदस्यों का कार्यकाल पदभार ग्रहण करने की तिथि से लेकर तीन वर्ष तक होता है। तो नेशनल कमीशन फॉर एसटी जो है इसका टर्म होता है थ्री इयर्स, ठीक, एक प्रेसिडेंट, एक वाइस प्रेसिडेंट, तीन मेंबर्स, जिसमें से एक फीमेल होना जरूरी है और इनका टर्म होता है थ्री इयर्स। सदस्य दो से अधिक कार्यकाल के लिए नियुक्त के पात्र नहीं होते, मतलब ये रीइलेक्ट हो सकते हैं, रीअपॉइंट हो सकते हैं, लेकिन सिर्फ दो बार, उससे ज्यादा नहीं। जब भी आप संवैधानिक निकाय पढ़ते हैं तो उनमें आपको मैंने जिन चीजों पर ध्यान देने बोला था, ये उन्हीं में से कुछ चीजें हैं, ठीक है, कि इनका आर्टिकल कौन सा है, इनका काम क्या है, इनमें कितने सदस्य होते हैं, अपॉइंट कैसे होते हैं, उनका टर्म या कार्यकाल क्या है, इस चीज को नोट डाउन कर लीजिए। इस आयोग के अध्यक्ष को केंद्रीय कैबिनेट मंत्री तथा उपाध्यक्ष को राज्य मंत्री का दर्जा प्राप्त है, जबकि अन्य सदस्यों को भारत सरकार के सचिव पद का दर्जा दिया जाता है। मतलब इसका जो प्रेसिडेंट होता है इसे केंद्रीय कैबिनेट मंत्री, सेंट्रल कैबिनेट मंत्री की जो रैंक होती है वो प्राप्त होती है, और जो उपाध्यक्ष होता है उसको जो मिनिस्टर ऑफ स्टेट होता है उसकी रैंक प्राप्त होती है। ऑर्डर ऑफ प्रेसिडेंस में ये लोग कैबिनेट मंत्री और स्टेट मंत्री के दर्जे पर खड़े रहते हैं, ठीक है, समझ में आई? ये इंपॉर्टेंट पॉइंट्स आप नोट डाउन कर लीजिए। उसके अलावा जो भी काम मैंने बताई उसकी एक डिटेल थ्योरेटिकल बात आपको ये स्लाइड में भी मिल जाएगी कि इनके कर्तव्य क्या क्या है। नेशनल कमीशन फॉर एसटी को संविधान के तहत या अन्य कानूनों के तहत या अनुसूचित जनजाति के लिए प्रदान किए गए सुरक्षा उपायों से संबंधित मामलों की जांच एवं निगरानी का अधिकार है। अनुसूचित जनजातियों को उनके अधिकारों और सुरक्षा उपायों से वंचित करने के संबंध में विशेष शिकायतों की जांच, यानी जुडिशियल काम भी अगर शिकायतें आती हैं तो, अनुसूचित जनजातियों के सामाजिक आर्थिक विकास की योजना प्रक्रिया में भाग लेना और सलाह देना एवं उनके विकास की प्रगति का मूल्यांकन करना। तो एक तो है कि उपाय से संबंधित मामलों में आपको सुरक्षा उपाय से संबंधित मामलों में निगरानी करना है। दूसरा है उनकी जो भी ग्रीवेंस है, ग्रीवेंस रेजोल्यूशन करना है, उनकी शिकायतों का निराकरण करना है। तीसरा उनके सोशल इकोनॉमिक डेवलपमेंट के लिए आपको प्लान्स बनाना है। राष्ट्रपति को वार्षिक रूप से ऐसे अन्य समय पर रिपोर्ट प्रस्तुत करना है जब आयोग उन सुरक्षा उपायों के कार्य पर रिपोर्ट देना उचित समझे। तो जितने नेशनल कमीशंस होते हैं उन सबको एक एनुअल रिपोर्ट लोकसभा के सामने रखना होता है, राष्ट्रपति इनकी रिपोर्ट्स रखता है। तो ये लोग प्रेसिडेंट को एक रिपोर्ट पेश करते हैं और प्रेसिडेंट जो है वो लोकसभा को प्रस्तुत करता है। ऐसा हर कमीशन करता है, चाहे इलेक्शन कमीशन की बात करें, चाहे फाइनेंस कमीशन की बात करें, चाहे यूपीएससी की बात करें, हर कोई राष्ट्रपति को एक एनुअल रिपोर्ट पेश करता है। ये भी करते हैं, एनसीएससी और एनसीबीसी भी करते हैं।
ठीक, अनुसूचित जनजातियों के संरक्षण, कल्याण और विकास तथा उन्नति के संबंध में ऐसे अन्य कार्यों का निर्वहन करना जो राष्ट्रपति संसद द्वारा बनाए गए किसी भी कानून के प्रावधानों के अधीन नियम द्वारा विनिर्देशित है। यानी राष्ट्रपति या संसद ने कुछ भी ऐसा कानून बनाया इन आरक्षित वर्गों से संबंधित, तो उनको क्रियान्वित करना, उनको लागू करवाना इनका कर्तव्य है। इतनी सारी थ्योरी मैंने यहाँ इसलिए दी है कि आप में से कई लोग मेंस भी लिख रहे हैं, तो आप एक इसके ऊपर नोट बना लें, इसलिए मैंने ये दोनों स्लाइड्स को डिस्प्ले किया। एक दफे मैं और डिस्प्ले कर देती हूँ, ठीक है, कि इसका गठन, संरचना, उद्देश्य क्या है और इसके कार्य क्या है। कार्य थ्योरेटिकली तो हम सब समझ रहे हैं कि everything related to reserve class, उसको मैनेज करने का काम इनको दिया गया है। अब उसमें निगरानी आती है, मॉनिटरिंग करना आता है, योजना बनाता, बनाना आता है, उनकी शिकायतों का निवारण करना आता है, ये सारी चीजें आती हैं। तो अगर आपको वर्डिंग्स में लिखना है तो ये सारे पॉइंट्स आपको काम आएंगे, ठीक है। पूछा क्यों जा सकता है? क्योंकि ये चर्चा में है कि ये निष्क्रिय है, इसने कोई काम तीन चार सालों से अच्छे से किया नहीं है जिससे संसद सेटिस्फाई हो, इस वजह से ये रिपोर्ट में आया है। ठीक, क्लियर है? आई होप आपको समझ में आया। चलिए मूव ऑन कर लेते हैं हम अब अगली न्यूज़ पर। छोटी छोटी न्यूज़ बचती है। हम सभी जानते हैं कि हर साल तेईस मार्च को शहीद दिवस मनाया जाता है और इस साल भी शहीद दिवस देश के अलग-अलग हिस्सों में बनाया गया, मनाया गया तेईस मार्च के दिन। और क्यों मनाया जाता है? ये गलत है ना, नाइनटीन थर्टी वन है, तो थोड़ा सा मिसप्रिंटिंग हो गई है स्लाइड में। तेईस मार्च उन्नीस सौ इकतीस को लाहौर षड्यंत्र केस, लाहौर कॉन्स्पिरेसी केस, जिसे हम हिस्ट्री में सॉन्डर्स हत्याकांड के नाम से भी जानते हैं, उस केस की वजह से भगत सिंह, सुखदेव और राजगुरु इन तीनों को फांसी की सजा सुनाई दी, सुनाई गई थी और तेईस मार्च उन्नीस सौ इकतीस को इन तीनों को फांसी दी गई थी। ठीक, और आप जब हिस्ट्री पढ़ते हैं तो आप इसके इर्द गिर्द के माहौल को पूरी तरह से भांप पाते हैं। आप जानते हैं कि इसी दौरान जब कराची अधिवेशन हुआ, इसके बाद में तो फिर कराची अधिवेशन जो है उसमें काफ़ी बॉयकॉट किया गया था गांधी जी को। इसके पहले दिल्ली समझौता हुआ था, उस दिल्ली समझौते में ये शर्त रखी गई थी कांग्रेस की तरफ से, ये शर्त रखी गई थी गांधी जी की तरफ से कि सारे जो अ, कैदी अंग्रेज़ों की जेल में कैद हैं उन्हें छोड़ दिया जाए सिवाय उनके जो हिंसा में लिप्त हैं। तो इसके बाद लॉर्ड इरविन, इरविन जो हैं उन्होंने सभी भारतीय कैदियों को छोड़ दिया, लेकिन उन्होंने एक स्ट्रेटेजिकल तरीके से इनको नहीं छोड़ा क्योंकि इनको हिंसा में लिप्त पाया गया था, क्योंकि ये सॉन्डर्स हत्याकांड में इन्वॉल्व थे। लाहौर में नाइनटीन ट्वेंटी नाइन में इन्होंने जेपी सॉन्डर्स की हत्या की थी, तो एक हिंसात्मक गतिविधि थी और इस वजह से उसी वर्ष उन्नीस सौ इकतीस को तेईस मार्च को इन तीनों को फांसी दे दी गई थी। ये पूरी कहानी हम अच्छे से जानते हैं। नाइनटीन ट्वेंटी नाइन में हुए सॉन्डर्स हत्याकांड की वजह से इन्हों को फांसी दी गई और इनकी शहादत को याद करते हुए हम तब से आज तक के और हर साल मनाते आएंगे शहीद दिवस। तो प्रधानमंत्री ने भी जो ये शहीद हैं तीनों, इन तीनों को श्रद्धांजलि दी तेईस मार्च को। ठीक है, मार्टिर्स डे मनाया जाता है। फाइन।
तो ये एक छोटी सी न्यूज थी, सभी जानते हैं इसे। और लास्ट है भारत जापान शिखर सम्मेलन। तो देखिए इंडिया और जापान के बीच में एक समिट हुई, जिस समिट को कंक्लूड करने के लिए, जिस समिट को कंडक्ट करने के लिए जो जापान के प्रधानमंत्री है फुमियो किशिदा, यहाँ पे जो आप तस्वीर देख पा रहे हैं फुमियो किशिदा, वो भारत आए थे। ये समिट जो है ये फोर्टीन्थ समिट थी जो नई दिल्ली में ऑर्गेनाइज की गई। आप देखते हैं कि थोड़े बहुत प्रीलिम्स में ऐसे क्वेश्चंस आ रहे हैं कि कोई समिट है या कोई सम्मेलन है या कोई बायलेटरल विजिट्स हैं, मल्टीलेटरल विजिट्स हैं, उनमें क्या-क्या समझौते हैं, वो उसके ऊपर थोड़े बहुत क्वेश्चंस पूछता है। तो क्योंकि एक राष्ट्र प्रमुख भारत आए थे इसलिए इसको मैंने पॉलिटी में कवर किया है। जापान के प्रधानमंत्री फुमियो किशिदा भारत आए दिल्ली में फोर्टीन्थ इंडो जापान समिट के लिए, और उसमें इंडिया और जापान के बीच में इन इन मामलों में कुछ एमओयू साइन हुए, कुछ साझा समझौते हुए। ठीक, तो पहले तो नाम याद रखिए, जापान के प्रधानमंत्री फुमियो किशिदा, फुमियो किशिदा, ठीक है। और ये शिखर सम्मेलन दिल्ली में हुआ, उसमें क्या-क्या मुख्य बातें थी। अगले पांच वर्षों में भारत में 3.2 लाख करोड़ रुपए यानी करीब 42 अरब डॉलर का निवेश जापान करने वाला है, ऐसे वहां के प्रधानमंत्री ने स्टेटमेंट दिया। और ये सबसे बड़ी न्यूज है, ठीक है, कि इंडिया में 3.2 लाख करोड़ का इन्वेस्टमेंट जापान करने वाला है नेक्स्ट फाइव इयर्स, और वो बहुत सारे क्षेत्रों में होने वाला है, ठीक है, जैसे कि स्वच्छ ऊर्जा में, ठीक, मतलब कि आपकी जो नॉन एग्जॉस्टेबल या फिर non conventional form of energy है उसमें इन्वेस्टमेंट होगा। इंडिया और जापान के बीच में एक डिजिटल अग्रीमेंट हुआ है, उसमें इन्वेस्टमेंट होगा। इंडिया के जो उत्तर पूर्वी राज्य, आप जानते हैं कि वो मेन स्ट्रीम से अक्सर कटे हुए रहते हैं, तो उनका डेवलपमेंट का हमेशा से एक कंसर्न रहा है। नॉर्थ, नॉर्थ ईस्टर्न जो सेवन एट सिस्टर्स हम स्टेट बोलते हैं, उनके डेवलपमेंट के लिए, उनके सस्टेनेबल डेवलपमेंट के लिए भी इन्वेस्टमेंट होगा। तो आपसी जो एमओयू साइन हुए, जो पैसे को इन्वेस्टमेंट की बात हुई, उनमें खासतौर पर ये डिजिटल साझेदारी, उसके अलावा नॉन कन्वेंशनल एनर्जी और नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट्स के डेवलपमेंट के बारे में बात हुई है, ठीक है। और इन सबको मिला करके हम देखें तो इस शिखर सम्मेलन में कुल मिलाकर के छह समझौतों पर सहमति बनी, छह एमओयूज साइन हुए, ठीक है। कम से कम इतनी बातें आपको इसके बारे में याद रखनी है। इनका नाम याद रखें, कितना इन्होंने इन्वेस्टमेंट की बात की वो याद रखें, और किन किन बातों पे साझेदारी हुई, किन किन बातों से रिलेटेड एमओयू साइन हुए वो याद रखें। क्लियर है? इसमें कोई ऐसा बेसिक जानने की जरूरत नहीं है क्योंकि ये पर्टिकुलर किसी ग्रुप का सम्मेलन नहीं है कि आप जी ट्वेंटी सार्क पढ़ रहे हैं। अब ये एक सिर्फ एक बायलेटरल रिलेशन के जरिए ये न्यूज सामने आती है। बायलेटरल मतलब दो देशों के बीच में आपसी राजनयिक संबंध दिखते हैं, एक देश के प्रमुख आए और यहाँ पर आके कुछ समझौते साइन किए। तो इसका बेसिक पॉलिटी ऑफ स्टडी से कोई ज्यादा लेना देना नहीं है, आप सिर्फ इतनी बातें सिर्फ करंट से रिलेटेड इसमें याद रखिए। क्लियर विद दैट? ठीक है।
So that is it. इतनी ही चीज़ें थी जो इस वीक के इंपॉर्टेंट पॉलिटी से रिलेटेड current affairs में मुझे आपके साथ डिस्कस करनी थी। आई होप आपको करंट की न्यूज़ और उससे जुड़ी जो बेसिक बातें मैंने बताई वो याद हों। एक्स्ट्रा बातें जो मैंने आपको पढ़ने के लिए कही थी उसे ज़रूर नज़र डालें, दिमाग में रखें कि जो चीज़ें करंट में आती है अक्सर क्वेश्चंस उसी की थ्योरी से उठाकर पूछता है। तो अपनी एक पढ़ाई के मोड को अब उस स्तर पर आप ले आएँ पीएससी को क्रैक करने के लिए। ठीक है, इसके साथ आज का वीडियो मैं ख़त्म करती हूँ। मिलते हैं अगले वीक अगले हफ्ते की current affairs को लेकर। Thank you so much.